मित्रों, ये एक एग्जाम्पल के तौर पर ये एक SCRIPT बनाई है समझने के लिए। अब मान लीजिए कि ये सूर्य की SCRIPT तो है ही है, लेकिन ये सूर्य सेवंथ CUSP का CUSPAL SUBLORD बना हुआ है और हमें पूछा गया है कि मेरी भविष्य में जब शादी होगी तो मेरे जीवन साथी के बारे में कुछ बताइए। तो हमें इस SCRIPT पर से जीवन साथी का वर्णन करना है। सूर्य सेवंथ CUSP का CUSPAL SUBLORD बना हुआ है और सूर्य अपने ही स्टार में, मतलब सेल्फ स्टार प्लेनेट है और ये सूर्य वृषभ राशि में स्थित है। तो यहाँ वृषभ राशि का महत्व बहुत बढ़ जाता है और वृषभ राशि की क्वालिटीज, ये जो फीचर्स है, ये हमें वर्णन करने होंगे। तो इस पर से हम कह सकते हैं आपके होने वाले जीवन साथी का रंग मध्यम गोरा हो सकता है, शरीर की ऊंचाई कुछ एवरेज से थोड़ी कम हो सकती है। ये चर्चा करने में बहुत माहिर होंगे और दलील के बाद जीतने वाले होंगे। इनका चेहरा एवरेज से जितना भी बड़ा होता है, इसमें एवरेज जो साइज होती है, एवरेज से कुछ ज्यादा थोड़ा बड़ा होगा। स्पॉट्स जैसी बॉडी होगी, स्पॉट्स बॉडी स्ट्रांग बॉडी होती है, शरीर मजबूत होता है, इस तरह का शरीर हो सकता है। स्वभाव में ओवर कॉन्फिडेंस दिख जाएगा और इनका मुख भी एवरेज से कुछ थोड़ा ज्यादा बड़ा होगा। तो इस तरह हमें वर्णन करना है। और यहाँ SCRIPT में जो नंबर्स दिख रहे हैं, ये पूरी SCRIPT प्रोसेस करने के बाद तीन, सात, बारह और पाँच नंबर का रिजल्ट दे रहा है। तीन और बारह नंबर से हमें ये पता लगता है कि जीवन साथी की खोज कोई मीडिया के आधार से, इंटरनेट पर से या कोई मैरिज ग्रुप चल रहा हो, ऐसे करके अपने स्थान से बहुत दूर, मतलब अब्रॉड भी हो सकता है या दूसरे स्टेट या दूसरे कंट्री में हो सकता है, वहाँ से होगी। और पाँच और सात नंबर ये सूचित करते हैं कि ये प्रेम में परिवर्तित होगा और ये प्रेम विवाह मैरिज में कन्वर्ट होगा। SUBLORD लेवल पर से भी एक और नौ नंबर होने से गुरु और शुक्र जैसे शुभ ग्रह होने की वजह से SUBLORD का सपोर्ट और शुभ ग्रहों का आशीर्वाद मिल रहा है, ऐसा प्रतीत होता है। तो इस तरह हमें वर्णन करना चाहिए। तो आज बस इतना ही। Thank you very much.